So hi guys, welcome to the video. तो आज के टाइम आप खुद भी मार्केट में इस पॉइंट को ऑब्जर्व कर रहे होगे कि हमारे मार्केट्स काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहे हैं। स्पेशली ये वॉलेटिलिटी हमें स्मॉल और मिड कैप इंडेक्स में ज़्यादा देखने को मिल रही है। और ये चीज़ का रीज़न भी आप जानते होगे कि आज से कुछ दिन पहले ही सेबी ने ये बोला कि हमारे एसएमई और स्मॉल और मिड कैप इंडेक्स में एक प्रॉपर फ्रॉड डेवलप हो रहा है। एंड इस पूरे ही न्यूज़ के चलते हमारे स्मॉल कैप सेगमेंट और मिड कैप सेगमेंट में जो भी काफ़ी ज़्यादा फ्रॉथेड स्टॉक्स थे उनमें हमें एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला। बट इस पूरी करेक्शन में एक और चीज़ ये भी हुई कि जब भी मार्केट में हमें इंडेक्स लेवल पर फॉल देखने को मिलता है तो ऐसे स्टॉक्स भी आपको फॉल होते हुए देखने को मिलेंगे जिनमें वैल्यूएशन वाइज और क्वालिटी वाइज कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। और ऐसा ही कुछ हमें स्मॉल और मिड कैप इंडेक्स में भी देखने को मिला, जहाँ पर कई सारे डिसेंट वैल्यूएशन पे जो स्टॉक ट्रेड कर रहे थे उनमें भी हमें अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला, जिनके बारे में हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे। But before jumping to the stocks, अगर आप हमारे चैनल के एक रेगुलर व्यूअर हो तो आपको ये बात अभी तक समझ आ गई होगी कि मेरा फोकस ये होता है कि केवल आपको स्टॉक्स के नाम ना बता के आपको ओवरऑल मार्केट्स और मैक्रो इकोनॉमिक जो सिचुएशन है उनको एनालाइज करना सिखाऊं, जिससे आप पूरे मार्केट की सिचुएशन खुद एनालाइज कर पाओ और अपने स्टॉक्स जिनमें भी आप इन्वेस्ट करते हो उस पर आपको कन्विक्शन हो पाए, जिससे अगर मार्केट में कोई अनसर्टेन इवेंट भी अचानक से आता है तो आपको आपके जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उन पर कन्विक्शन हो और कोई भी पैनिक ना हो। तो इसीलिए सबसे पहले हम मार्केट की सिचुएशंस को ही एनालाइज करेंगे। सेकेंडली हम उन स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे mid and small cap index में काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहे हैं। एंड थर्डली मैं आपको कुछ ऐसी गलतियां बताऊंगा जो कि आपको इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हर हालत में अवॉइड करनी है मार्केट में, जो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कई सारे लोग कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट हमारे स्मॉल कैप इंडेक्स की वैल्यूएशन से ही करते हैं। तो अगर हमारे स्मॉल कैप 250 इंडेक्स का पी रेशो अगर आप देखो तो जैसे कि मैं पहले भी कई बार डिस्कस कर चुका हूँ कि मार्च की स्टार्टिंग में जब हमारे मार्केट्स हमारे ऑल टाइम हाई पे थे स्मॉल कैप इंडेक्स के केस में, वहाँ से हमारे market six to seven percent का फॉल दिखा चुके हैं स्मॉल कैप के केस में। एंड इसी के चलते अगर आप पी रेशो को देखो तो वही पी रेशो जो 29.24 का चल रहा था वो आज के टाइम ड्रॉप होकर 27.30 का आ गया है, जो कि काफ़ी डिसेंट करेक्शन है in valuation of small cap index. वहीं पर अगर आप ब्रॉडर इंडेक्स का केस देखोगे तो हमारे निफ्टी ने ईयर टिल डेट अभी तक अराउंड 2% के रिटर्न्स दिए हैं ओवरऑल। बट वहीं पर अगर आप इसको कंपेयर करोगे बाकी नेशन से, चाहे वो यूएस का एस एंड पी 500 हो गया, चाहे निक्की हो गया जापान का इंडेक्स, या फिर जर्मनी का आप डैक्स इंडेक्स देख लो, तो इन सारी इंडेक्सेस ने year till date ten to लेकर 20% तक के रिटर्न दिए हैं। अब ये चीज़ तो आपको पता ही होगी कि इकोनॉमी वाइज पिछले 102 सालों में इन सारी कंट्रीज़ की इकोनॉमी के कंपैरिजन में इंडियन इकोनॉमी ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दी है। फिर भी मार्केट वाइज अगर आप ईयर टिल डेट परफॉर्मेंस देखोगे तो हमारे मार्केट ने काफ़ी अंडर परफॉर्म किया है इन सारे मार्केट के कंपैरिजन में, विच शोज कि हमारे मार्केट में आगे आने वाले टाइम में एक अच्छी खासी रैली पेंडिंग है। अब इसके अलावा भी अगर आप अदर क्यूज को भी देखोगे तो फेड आए दिन ये अनाउंसमेंट करती रहती है कि वो जल्दी रेट कट्स करेगी। एंड रिसेंटली स्विस की जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने तो अपने इंटरेस्ट रेट्स कट करना ऑलरेडी स्टार्ट कर दिए हैं। अब स्विट्जरलैंड में ये रेट कट्स हमें इस चीज़ का सिग्नल तो देते हैं कि आगे आने वाले टाइम में जल्दी हमें बाकी सारी मेजर इकॉनमीज में भी रेट कट्स देखने को मिलेंगे, which led to a bull run in the markets. But let me tell you, ये वीडियो आपको किसी भी तरह के इन्फ्लुएंस करने के लिए नहीं है कि आप वीडियो देखने के बाद जाओ और स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि इससे आप एक आइडिया लो एंड फर्दर अपनी एनालिसिस करो इन सारे स्टॉक्स में और फिर ही आप किसी स्टॉक में कोई बाइंग या सेलिंग डिसीजन लीजिएगा। ना अब हम आते हैं अपनी लिस्ट की पहली कंपनी पे जिसका नाम है एमी ऑर्गेनिक्स। ये कंपनी वैसे तो एक स्पेशलिटी केमिकल कंपनी की तरह जानी जाती है, बट मेनली ये अपने बिजनेस में फार्मास्यूटिकल इंटरमीडिएट्स और इसके साथ ही एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट्स की एपीआईज को मैन्युफैक्चर करते हैं और इनका जो स्पेशलिटी केमिकल का बिजनेस है वो उनके टोटल बिजनेस में केवल 16% ही कंट्रीब्यूट करता है टिल now, but ये सेगमेंट का काफ़ी तेजी से ग्रो कर रहा है। अब रिसेंटली इस बिजनेस की काफ़ी ज़्यादा बात इसीलिए हो रही है because ये कंपनी अपनी स्ट्रॉन्ग आर एन डी के चलते इन्होंने रिसेंटली एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव डेवलप किया है जो कि मेनली बैटरी जैसी स्टोरेज डिवाइसेस में यूज़ हो रहा है, जहाँ पर सेल्स और बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग करते वक्त इनके इस एडिटिव का काफ़ी तेज़ी से यूज़ बढ़ रहा है और अपने सेगमेंट में बाकी सारे ही जो ऑल्टरनेटिव्स है उसके कंपैरिजन में ये जो एडिटिव है वो one of the best performing additives है, इसीलिए इसके सब्स्टिट्यूट इस पॉइंट ऑफ टाइम पर मार्केट में अवेलेबल नहीं है। अब अपने इस इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव के डेवलपमेंट के बाद ये कंपनी इंडिया में ही नहीं बल्कि ओवरऑल वर्ल्ड की इकलौती ऐसी कंपनी बन गई है जो कि इन इलेक्ट्रोलाइट्स को इस लेवल पर डेवलप कर रही है आउटसाइड चाइना। एंड इसके चलते इस पूरी कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है इनकी डिमांड इंटरनेशनल मार्केट्स में भी तेजी से ग्रो कर रही है। एंड जैसा कि हमें पता है कि रिन्यूएबल एनर्जी के चलते ईवीज और इन सारे ही सेगमेंट में बैटरीज का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है और इस पूरे ही सेगमेंट पे इनके जो कंपोनेंट है उनकी भी ग्रोथ काफ़ी तेजी से होगी मार्केट में। अब इन्हीं सारे डेवलपमेंट्स के चलते अगर आप कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखो तो you will observe कि रिसेंटली एफ आईज और डी आईज दोनों ने ही लास्ट क्वार्टर में शेयर होल्डिंग को बढ़ाया अपनी कंपनी में। वहीं पर अगर आप इनकी प्रमोटर्स की होल्डिंग को देखो तो उन्होंने भी एक परसेंट से अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है। यहाँ पर आपको ये तो ऊपर से नजर आएगा कि पब्लिक अपनी होल्डिंग को डिक्रीज कर रही है, जो कि अगेन एक पॉजिटिव पॉइंट है। बट वहीं अगर आप इनकी पब्लिक में इन्वेस्टर्स की लिस्ट देखोगे तो you will observe कि even ace investor like Ashish Kacholia इस कंपनी में इन्वेस्टेड है। अब अगर आप कंपनी के बाकी पैरामीटर्स देखोगे फाइनेंशियल बेसिस पे तो पी रेशो वाइज तो आपको देखेगा कि कंपनी इंडस्ट्री पी से महंगे पे ट्रेड कर रही है, बट आपको ये भी देखने को मिलेगा कि प्राइस के बेसिस पे सितंबर 2021 पे जिस पॉइंट ऑफ टाइम पे कंपनी लिस्ट हुई थी मार्केट में, उस पॉइंट से अभी तक कंपनी ने कोई भी रिटर्न्स नहीं दिए। वहीं पर अगर आप इसके परफॉर्मेंस के रिजल्ट देखोगे क्वार्टरली रिजल्ट्स में तो you will observe कि कंपनी के सेल्स तो ग्रो हुए हैं, पर वहीं पर कंपनी की जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो सितंबर के पॉइंट पे ड्रॉप हुए थे एंड इसी वजह से कंपनी के स्टॉक प्राइस में सडन फॉल देखा था। पर जैसा कि आप देख सकते हो दिसंबर के क्वार्टर में ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वापस से रिकवर हुए हैं, उनका जो नेट प्रॉफिट है वो भी रिकवर, रिकवर होता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर आप इनके ईयर एंड ईयर परफॉर्मेंस को भी देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में, तो आप देख सकते हो कि कंपनी के केस में इन्होंने फिर भी अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज करके रखा है एंड ईयर एंड ईयर इनके जो नेट प्रॉफिट है अभी भी ग्रो कर रहे हैं। अगर आप कंपनी के कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ को देखोगे तो you will observe कि कंपनी के ट्रेलिंग 12 मंथ्स की सेल्स ग्रोथ है वो केवल 18% की है। अब लेट मी टेल यू, इस कंपनी केस में इनके पास ये तो एडवांटेज है कि इनकी अब रॉ मटेरियल के लिए बाकी सारी केमिकल कंपनीज की तरह चाइना पे डिपेंडेंट नहीं है।
बट इस कंपनी के केस में ये जो अपने प्रोडक्ट है वो काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज को सप्लाई करते हैं जिनका बिजनेस पिछले कुछ टाइम में चाइना की वजह से हैम्पर हुआ है। जैसा कि पता है कि चाइना डंप कर रहा है इंटरनेशनल मार्केट्स में केमिकल को, एंड इसी वजह से कंपनी के जो सेल्स है उसमें ड्रॉप देखने को मिल रहा है। पर जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये जो पूरी सिचुएशन है ये वापस से रिकवर कर रही है, तो ऐसा मुझे मानना है कि जल्दी इस कंपनी के बिजनेस में भी आपको एक रिकवरी देखने को मिलेगी। अब अगर आप इनके बैलेंस शीट में नजर डालोगे तो सी डब्ल्यू I P यानी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, यहाँ पर कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में सबसे ज़्यादा खर्चा किया है सी डब्ल्यू I P पे, विच शोज के कंपनी के पास अच्छे खासे एक्सपेंशन प्लान है, बिकॉज उन्हें आगे की जो ग्रोथ है वो साफ नजर आ रही है। कंपनी के कैश फ्लोज को अगर आप देखोगे तो लास्ट इनका जो मार्च 2023 का ईयर था, इसमें इनके जो कैश फ्लो पॉजिटिव भी है और अभी तक के हाईएस्ट भी है। अब अगर मैं आपको कंपनी के चार्ट पैटर्न पे लेके चलूँ तो यू कैन क्लियरली सी कि अपनी लिस्टिंग के बाद से अक्टूबर 2021 के मंथ में कंपनी का स्टॉक प्राइस जब बड़े लेवल पर करेक्ट हुआ, उसके बाद से हज़ार का लेवल कंपनी के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह वर्क किया, जहां से कंपनी का स्टॉक प्राइस काफ़ी बार टकरा के वापस से फॉल हुआ। बट वहीं पर लास्ट ईयर मई के मंथ में जब कंपनी ने फाइनली अपने हज़ार का लेवल ब्रेक किया तो यू कैन क्लियरली सी कि वही हज़ार का लेवल अब कंपनी के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह वर्क कर रहा है और जहां पर करंट में भी कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है वो उसी सपोर्ट के अराउंड ट्रेड कर रहा है। अब हमारी इसी लिस्ट में सेकंड कंपनी आती है प्राज इंडस्ट्रीज, जो कि इथेनॉल प्लांट्स को बनाती भी है, इसके साथ साथ सप्लाई भी करती है अदर कंपनीज को। एंड ये company Indian as well as बाहर की कंपनीज के लिए इथेनॉल प्लांट्स को मैन्युफैक्चर करती है। अब let me tell you, India में ये कंपनी इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स बनाने में वन ऑफ द टॉप कंपनीज में आती है और ये मोर देन 50% का मार्केट शेयर होल्ड करती है। बट अगर आप देखो तो दिसंबर 2023 के मंथ के बाद से इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में हमें एक सडन करेक्शन देखने को मिल रहा है। अब इसके पीछे का रीजन भी शायद आपको याद हो कि इसी ड्यूरेशन में हमारी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि इंडिया में शुगर केन से आगे आने वाले टाइम में अक्टूबर 2024 तक कोई भी इथेनॉल का प्रोडक्शन नहीं किया जाएगा। और उसके पीछे का रीजन भी सिंपल था, था बिकॉज उस ड्यूरेशन के अराउंड जो शुगर केन थी उनके प्रोडक्शन कम हुआ था। अब अगर यही शुगर केन यूज होगा इथेनॉल बनाने में भी तो इससे इसके पूरी सप्लाई पे इंपैक्ट पड़ेगा, जिसके चलते जो शुगर वगैरह के प्राइसेस है मार्केट में वो बढ़ेंगे, जिससे मार्केट में फर्दर इन्फ्लेशन ग्रो होते हुए देखने को मिल सकता है, जो कि किसी भी गवर्नमेंट के लिए अच्छा नहीं है अगर इलेक्शन पास आ रहे हैं। अब यहाँ पर मैं आपको खुद भी ये याद दिला दूं कि हमारी गवर्नमेंट का खुद ये टारगेट है कि वो 2025 तक इंडिया में 20% इथेनॉल ब्लेंड करना चाहते हैं पेट्रोल, जिससे हमारे इन्वायरमेंट पे भी कम इंपैक्ट पड़े और इंडिया का जो क्रूड ऑयल पे एक्सपेंस हो रहा है इंपोर्ट करने पे उसको भी कम किया जा सके। इसके केस में जो भी इतने पिछले ड्यूरेशन में पिछले एक साल में इस बैन के चलते इथेनॉल के प्रोडक्शन में पूरा ही लॉस हुआ है, उसको आगे आने वाले टाइम में जब ये बैन हटेगा तो पूरा ही रिकवर भी किया जाएगा, जिसके चलते इथेनॉल कंपनी का बिजनेस काफी तेजी से ग्रो करने वाला है, जिसके चलते प्राज इंडस्ट्रीज के जो बिजनेस की रिक्वायरमेंट है वो भी बढ़ेगी। अब इथेनॉल के साथ साथ Praj industries compress biogas technology भी प्रोवाइड करती है, जहां पर ये biogas and bio based fuel बनाते हैं थ्रू फीड स्टॉक्स। अब रिसेंटली एक न्यूज मार्केट में ये भी आई थी कि जो बायोफ्यूल बनाया जा रहा है इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो काफ़ी हद तक सिमिलर है जो कि एविएशन सेक्टर में फ्यूल यूज होता है उससे। अब ऐसे में अगर ये फ्यूल की जगह ये बायोगैस वाला फ्यूल यूज़ होगा तो उससे हमारे कार्बन एमिशन भी कम होंगे और ओवरऑल जो फ्लाइट वगैरह की कॉस्टिंग है वो भी कम पड़ेगी, जिससे इस कंपनी के बिजनेस को और फर्दर ग्रोथ मिलेगी। अब अगर मैं आपको प्राज इंडस्ट्रीज की फाइनेंशियल्स पे लेके चलूँ You can see company का करंट जो पी रेशियो है वो जुलाई 2021 के बाद से काफ़ी बड़े लेवल पे करेक्ट हुआ है। एंड करंट जो कंपनी का पी रेशियो है 35 का, वो इनके इंडस्ट्री पी के अराउंड ट्रेड कर रहा है। इवन अगर आप इनके आर ओ सी और आर ओ ई को देखो तो काफ़ी हेल्दी है। एंड कंपनी का जो पी ई जी रेशियो है वो भी पॉइंट सेवन फाइव का है, जो कि दिखाता है कि कंपनी अच्छी तरीके से ग्रो भी कर रही है एंड वैल्यूएशन वाइज भी एक अच्छी वैल्यूएशन पे मिल रही है। अब अगर आप इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स को देखोगे तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्वार्टरली बेसिस पे भले ही कुछ टाइम पे कंपनी के ओवरऑल सेल्स और नेट प्रॉफिट में फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है, बट ईयर ईयर बेसिस पे अभी भी अगर आप कंपनी का बिजनेस देखोगे तो sales, operating profit margin and even net profit के केस में कंपनी कंटिन्यूसली ग्रो कर रही है, जहां पर इवन ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो अभी भी इनकी हाईएस्ट एवर है। जहां पर अगर आप इनकी कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी देखोगे तो वो भी डिसेंट है। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जैसे कि मैंने आपको बताया कि ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में उस न्यूज़ के बाद से काफ़ी ज़्यादा इंपैक्टेड हुए हैं, बट इनके जो स्टॉक प्राइस सी ए जी आर है वो लास्ट ईयर 75% का है, जो कि इनके ओवरऑल एवरेज से काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर अगर आप कंपनी के बाकी सारे पैरामीटर्स भी देखोगे तो यू विल सी कि सी डब्ल्यू आई पी में इनके बैलेंस शीट में कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंशन पे वर्क कर रहे हैं। इसके अलावा इनके जो कैश फ्लो क्वाड्रेंट है उसमें भी कैश फ्लोज भी इनके पॉजिटिव हैं, जो कि अगेन एक पॉजिटिव पॉइंट है। और लास्टली अगर आप कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो यू विल सी कि प्रमोटर की होल्डिंग कॉन्स्टेंट रही है। एफ आई ने लास्ट होल्डिंग क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को स्लाइटली रिड्यूस किया है, बट वहीं पर डी आई आई ने तीन परसेंट से अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है, जो कि पॉजिटिव पॉइंट है। और अगेन पब्लिक के केस में अगर आप देखोगे तो उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग को लगातार इस कंपनी में कम किया है। Now before jumping to a third stock मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप एक स्लाइटली मोर एक सीरियस काइंड ऑफ इन्वेस्टर हो तो आप कंसीडर कर सकते हो हमारे चैनल की मेंबरशिप कम्युनिटी को ज्वाइन करना, जहां पर मैं आपको रेगुलर बेसिस पे मार्केट में प्रेजेंट अंडर वैल्यूड अपॉर्चुनिटीज के बारे में बताता रहता हूं और जो भी मार्केट पे इंपॉर्टेंट इवेंट हो रहे होते हैं उसका इंपैक्ट मार्केट पे और आपके पोर्टफोलियो पे कैसा होता है, इससे रिलेटेड भी आपको रेगुलर बेसिस पे कमेंट्री देता रहता हूँ। तो अगर आप चाहो तो हमारे मेंबरशिप कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हो और आपके लिए मैंने इसका मेंबरशिप कम्युनिटी का जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल रखा है। और अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो उसके लिए मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और प्लीज़ अपना पाँच सेकंड देके अगर आपको वीडियो यहाँ तक पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे हमारे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। ना हमारी इस लिस्ट में थर्ड कंपनी आती है मिसेस बेक्टर्स फूड, जो कि मेनली एफ एम सी जी सेगमेंट में वर्क करती है, जहाँ पर ये बिस्किट्स और ब्रेड्स वगैरह को बनाते हैं। और मैं क्वाइट श्योर हूँ कि आप में से ज़्यादातर लोगों ने इस कंपनी की ब्रेड्स वगैरह या तो यूज़ करी होगी या तो कहीं ना कहीं शॉप्स वगैरह पे देखी ही होगी। अब ये कंपनी को सिलेक्ट करने का मेरा सिंपल सा मतलब यही था कि जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले दो से तीन सालों में इंडिया में हायर इन्फ्लेशन और हायर इंटरेस्ट रेट्स की वजह से जो कंज्यूमर डिमांड रही है वो काफ़ी ज़्यादा वीक रही है, जिस वजह से अगर आप बाकी सारी बड़ी-बड़ी एफ एम सी जी कंपनीज को देखोगे, फॉर एग्जांपल एच यू एल हो गई, तो इस कंपनी ने लगभग पिछले तीन सालों से जीरो रिटर्न्स दिए हैं। बट इसी तीन साल के ड्यूरेशन में अगर आप मिसेस बेक्टर्स फूड के रिटर्न देखोगे तो 179% के रिटर्न दिए हैं, जो कि ये शो करता है कि ये कंपनी एफ एम सी सेगमेंट में होने के बावजूद काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है। अब बेक्टर्स फूड की इस तरह की परफॉर्मेंस के पीछे का एक बहुत बड़ा रीजन कंपनी का साइज भी है, जहां पर एच यू एल एंड ब्रिटानिया जैसी कंपनी आज के टाइम लाखों करोड़ों रुपीस का इनका मार्केट कैप हो चुका है और पैन इंडिया में इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। वहीं पर बेक्टर्स फूड के कंपैरिजन में बेक्टर्स फूड का जो मार्केट कैप है वो केवल सिक्स थाउजेंड करोड़ के लगभग का ही है।
Which shows कंपनी के लिए एक्सपेंड करने के लिए अभी काफ़ी बड़ा मार्केट अवेलेबल है, जिस चीज़ का इंपैक्ट भी आप उनके कॉन कॉल में साफ देख सकते हो, जहाँ पर रिसेंटली एच की कॉन कॉल में जब उनके मैनेजमेंट से ये पूछा गया कि आगे आने वाले टाइम में जब सिचुएशन इंप्रूव होगी तो क्या कंपनी डबल डिजिट भी रेवेन्यू ग्रोथ कर पाएगी, तो let me tell you H के जो मैनेजमेंट थे वो अपनी डबल डिजिट रेवेन्यू ग्रोथ को लेकर भी कॉन्फिडेंट नहीं थे। वहीं पर अगर आप बेक्टर्स फूड का केस देखोगे तो काफ़ी अच्छे से वैसे ही ग्रो कर रही है। अब कंपनी केस में अगर आप इनके फाइनेंशियल्स पर भी नजर डालो तो अगर आप इनके हिस्टोरिकल बेसिस पे पी रेशियो के चार्ट को देखोगे तो इनके पी रेशियो भी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे काफ़ी रीजनेबल वैल्यू पे है। इसके अलावा अगर आप इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स पर नजर डालो तो सेल्स ग्रोथ भी कंपनी केस में डिसेंट हुई है और इनकी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो भी इन्होंने इनलाइन रखे हैं, जिस वजह से इनकी जो नेट प्रॉफिट है भले ही पिछले स्लो डाउन के चलते ज़्यादा ग्रो नहीं किए हैं, बट भी फिर भी ये नेट नेट प्रॉफिट को अपने मेंटेन करने में काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहे हैं। बात करोगे इनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की ईयर एंड ईयर, तो आपको दिखेगा कि सेल्स ग्रोथ ईयर एंड ईयर काफ़ी अच्छी रही है, जहाँ पर इन्होंने थर्टीन परसेंट से लेकर फिफ्टीन परसेंट का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उसको मेंटेन किया है और उनके जो नेट प्रॉफिट्स है वो भी लगातार ग्रो हुए हैं। बात करोगे इनके कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की तो वो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में हाईएस्ट रहे हैं और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में अभी तक के हाईएस्ट रहे हैं। बात करोगे इनके कैश फ्लो क्वाड्रेंट्स की तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी के cash from operating activities last 2022 में जो 84 करोड़ तक ड्रॉप हो गए थे वापस से ग्रो करके इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मार्च 2023 वाले ईयर में डबल हुए हैं। बात करूँ उनके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो प्रमोटर्स की जो अपनी होल्डिंग है वो उन्होंने कांस्टेंट ही रखी है। वहीं पर पिछले कुछ टाइम में दो और तीन क्वार्टर्स में F I's and D I's की जो होल्डिंग है वो बढ़ी है और पब्लिक ने अपनी अपनी होल्डिंग लगातार बड़े लेवल पे इस कंपनी में रिड्यूस करी है। और एक और पॉजिटिव पॉइंट आपको देखने को मिलेगा कि जहां पर शुरुआत में जब कंपनी में मार्च 2021 के अराउंड पे जो उनके नंबर ऑफ शेयर्स ट्रेड कर रहे थे वो वन लाख थर्टी थाउजेंड के अराउंड थे, जब पब्लिक की जो शेयर होल्डिंग और पब्लिक का जो इन्वॉल्वमेंट था इस कंपनी में वो काफ़ी ज़्यादा था। पर आज के टाइम अगर आप देखो तो यही जो इनके नंबर ऑफ शेयर्स होल्डिंग्स है जो कि आज के टाइम गिर के नाइन्टी थ्री थाउजेंड पे आ चुकी है, ड्यू टू पब्लिक ने काफ़ी अच्छी अपनी होल्डिंग को डिक्रीज किया है, जो कि किसी भी कंपनी के केस में एक पॉजिटिव साइन होता है। Now before आप इनमें से किसी भी कंपनी में अपनी फर्दर एनालिसिस करके उसमें इन्वेस्ट करने का प्लान करो, यहाँ पर आपको दो चीज़ों का खास ध्यान रखना है। सबसे पहले इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको हर हालत में लमसम इन्वेस्टमेंट को अवॉइड करना है, भले कोई भी कंपनी आपको कितनी भी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पर नजर आ रही हो। एंड अगर आपको उसको अक्यूमुलेट करना भी है तो हर दो से तीन वीक में धीरे धीरे उसमें स्मॉल क्वांटिटीज को ही अक्यूमुलेट करें। सेकंड, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये काफ़ी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इलेक्शन वगैरह का सिनेरियो भी आ रहा है, तो आप किसी भी कंपनी में जब इन्वेस्ट करते हो तो आपको इसके फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल्स को लेकर डबल श्योर होना है। और अगर आपको नहीं पता उनको कैसे चेक करना है तो उसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था कि जीरो से लेकर एंड तक आप कैसे किसी भी कंपनी के कंप्लीट फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हो, तो उसके लिए आप स्क्रीन पर दी वीडियो को क्लिक कर सकते हो। और एट the and अगर आप चाहते हो हमारी मेंबरशिप कम्युनिटी को चेकआउट करना तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सो वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू. हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।